प्यार के रंगों से भरो पिचकारी, स्नेह के रंगों से रंग दो दुनिया सारी, ये रंग न जाने न कोई जात न कोई बोली, सबको हो मुबारक ये हैप्पी होली। देखिए कितनी शानदार बात यहाँ पर बोली गई है कि ना कोई जात जानते हैं ना कोई बोली जानते हैं, किसी भी इंसान को, चाहे वो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, क्रिश्चियन को आप लोग कलर लगा सकते हैं। तो इस तरीके से कुछ त्योहार आप लोग ऐसे देखिए कि हम लोगों को कहीं ना कहीं मिलाने का काम करते हैं। तो इसी तरीके से आप लोगों को शानदार तरीके से इसको सेलिब्रेट करना है और दिल खोलकर आप लोगों को एंजॉय करना है, क्योंकि इसके बाद में आप लोगों को बहुत ही डेडिकेटेड तरीके से अपनी पढ़ाई में लगना है, क्योंकि एग्जाम काफी पास में आ रहे हैं। तो जितना ज्यादा एंजॉय आप लोग कर सकते हैं उतना ज्यादा एंजॉय आप लोग करना है, ताकि आप लोगों के मन में ये मलाल न रहे कि हम लोगों ने एंजॉय नहीं किया और अब पढ़ना है बैठकर, ठीक है। तो बिल्कुल अच्छे से आप लोग एंजॉय कीजिएगा। इसके बाद में अपना बिल्कुल टाइम टेबल फॉलो करना है और उसी पैटर्न में आकर आप लोगों को अपनी पढ़ाई स्टार्ट करनी है। तो आज जो आप लोगों के सामने मैप बेस्ड क्वेश्चन है ये है ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड। जाकर मैप पे निहारेगा, कल फिर इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। बाकी काफी कुछ शानदार है आज के the Hindu news paper में डिस्कस करने के लिए। पर आगे बढ़ने से पहले ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो मैंने आप लोगों से लास्ट वीडियो में पूछे थे, ये आप लोगों को रिवाइज भी करेंगे जो हम लोगों ने कल न्यूज़पेपर डिस्कस किया था उसका कुछ पोर्शन। लोकपाल जो होता है उसको केयर टेकर ऑफ पीपल यानी कि जनता का रखवाला उसको बोला जाता है। लोक माने जनता, पाल माने रखवाला। तो ये एक एंटी करप्शन अथॉरिटी है जिसको ओम्बुड्समैन भी बोला जाता है। ये कॉन्सेप्ट हम लोगों ने स्वीडन से लिया है, ठीक है। तो ये आप लोगों से क्वेश्चन बन सकता है। टोटल मिलाकर यहाँ पर आठ मेंबर हैं लोकपाल के अंदर। पीसी घोष जो फर्स्ट यहाँ पर चेयरपर्सन चेयरपर्सन इसके चुने गए हैं वो है पीसी घोष। अपॉइंट कौन करता है? President of India. Total मिलाकर चौंतीस परसेंट ऑफ इंडियन पॉपुलेशन आज के डेट में सिटीज में यानी कि शहरों में रह रही है और आने वाले टाइम में ये बढ़ने की काफी ज्यादा आशंका है, यानी कि आने वाले टाइम में एक्सपेक्टेशन जो है बहुत ज्यादा है। तो देखते हैं कैसे इसको टैकल कर पाएंगे। सिक्स ट्रिलियन बोला जा रहा है कि लगभग आने वाले टाइम में दो हज़ार तीस तक यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट करने हैं हर साल ऑल ओवर वर्ल्ड, तब जाकर हम लोग जो करंट सिचुएशन है सिटीज की उनको हम लोग सुधार पाएंगे, ऐसी बात यहाँ पर बोली गई। वर्ल्ड बैंक के द्वारा एस्टिमेशन लगाया गया है कि पाँच सौ बीस बिलियन जो आज की डेट में वो खर्चा हो रहा है, बर्बाद हो रहा है एक तरीके से, वो डिजास्टर की वजह से हो रही है। सुनामी आ रहा है, कहीं पर आप लोगों को बाढ़ देखने को मिल रही है, कहीं सूखा देखने को मिल रहा है, कहीं साइक्लोन। तो ये सारा जो रीजन है इसकी वजह से चौबीस मिलियन जो आज के डेट में जो लोग हैं वो पुअर्टी के अंदर जा रहे हैं। यानी कि अगर किसी का घर बर्बाद हो गया तो इसका मतलब कहने का ये है उसको बनाने में फिर से उसकी लाइफ की सारी कमाई लगेगी, वो तो गरीबी के अंदर पहुंच जाएगा, इस तरीके से समझिएगा। सेंडाई फ्रेमवर्क ये डिजास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड है। तो यहाँ पर बात की जा रही है Sendai framework for disaster risk reduction. इसका टारगेट है दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार तीस तक कुछ ऐसा करना ताकि जो डिजास्टर की वजह से जो लॉस है वो होना कम हो जाए, कुछ ऐसी इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना और कुछ ऐसे प्लान बनाना। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रख सकते हैं। प्रमोद ये यहाँ पर है सावंत जो कि मनोहर पारिकर जी की जगह पर चीफ मिनिस्टर बने हैं गोवा के, इसके बारे में एक आर्टिकल भी है, उसके ऊपर भी हम लोग नजर डालेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा एक्सटेंड किया गया है मदुरई में लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी का टाइम, जो कि इलेक्शन के लिए छह बजे होता है नॉर्मली, वहां पर आठ बजे तक वोट डाली जाएगी। आखिर किस लिए? तो एक फेस्टिवल की वजह से यहाँ पर जिसका नाम है चित्राई फेस्टिवल। तो पूछा जा सकता है कि कहां पर ये सेलिब्रेट किया जाता है, तो ये आप लोगों को साउथ इंडिया में देखने को मिलेगा, तो हल्का सा आइडिया इसके बारे में रखिएगा।
आइए अब नजर डालते हैं आज के आर्टिकल्स के ऊपर। पर इससे पहले अगर आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो फेसबुक से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम से। दोनों के लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएंगे। बाकी और भी काफी सारी इंटरेस्टिंग चीजें यहाँ पर फेसबुक पर शेयर की जाती हैं, तो फॉलो कीजिए और यहाँ पर आप लोग चीजों को शेयर भी कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये चीजें पहुंचाई जा सकें। आइए अब नजर डालते हैं आर्टिकल्स के ऊपर। आप लोगों को देखने को मिला पुलवामा अटैक, उसके बाद में क्या कंडीशन बनी, आखिर क्या सिचुएशन कुछ चेंज हुई, तो आर्टिकल काफी अच्छे से एनालाइज कर रहा है कई सारी डायमेंशन को, तो डिटेल में आर्टिकल के ऊपर नजर डालेंगे। गोवा में क्या कंडीशन बन रही है वो बातें की जा रही है, अभी नए चीफ मिनिस्टर बने हैं, आखिर क्या सिचुएशन है एग्जैक्ट, तो हल्का सा नजर इस आर्टिकल के ऊपर भी हम लोग डालने वाले हैं। ये यहाँ पर आर्टिकल जो लिखा गया है ये नीति आयोग के जो चेयरमैन है उनके द्वारा लिखा गया है। तो कौन होता है नीति आयोग का चेयरमैन? नीति आयोग का चेयरमैन होता है प्राइम मिनिस्टर। तो चेयरमैन नहीं है यहाँ पर, सी ई ओ है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आप लोगों से एग्जाम में पूछा जा सकता है। सी ई ओ है यहाँ पर जो कि जिनके द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। चेयरमैन कौन है? चेयरमैन होता है प्राइम मिनिस्टर। ये याद रखिएगा, जिस तरीके से प्लानिंग कमीशन होता है उसी तरीके से प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस करके नीति आयोग बनाया गया, और नीति आयोग के भी चेयरमैन बिल्कुल ऐसे होते हैं जैसे प्लानिंग कमीशन के हुआ करते थे, और ये एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है। तो ये कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। और जो आज के डेट में सी ई ओ है यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, ये है अमिताभ कांत, इनके द्वारा आर्टिकल लिखा गया है, तो आर्टिकल के ऊपर नजर डालेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर यूक्रेन के बारे में आर्टिकल है, कुछ इंटरनल पॉलिटिक्स है और कुछ इंटरनेशनल रिलेशन की बातें हैं। इंटरनल पॉलिटिक्स नहीं काउंट करेंगे, इंटरनेशनल रिलेशन की जो बातें हैं उनके ऊपर हम लोग डिस्कशन जरूर करेंगे। ये फिर से यहाँ पर आर्टिकल आया है यहाँ पर जो अभी रिसेंटली बात चल रही है किसके बारे में, बाबरी मस्जिद और अयोध्या डिस्प्यूट के बारे में। तो फिर वही सारी बातें यहाँ पर रिपीट की गई हैं घुमा फिराकर, और जब तक ये यहाँ पर इसको सुलझा लिया नहीं जाता है मैटर को, तब तक ऐसे आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलते रहेंगे। ये वाला आर्टिकल फॉरेस्ट राइट एक्ट के बारे में, इसके ऊपर नजर डालेंगे। और यहाँ पर दो हज़ार बीस में जो इलेक्शन होने वाले है यू एस ए में, उसको एनालाइज किया जा रहा है, तो ये भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है। यहाँ पर ये डेटा पॉइंट है, इसके ऊपर नजर डालेंगे, ये अच्छा है। तो आइए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले एक छोटा सा आर्टिकल ये गोवा के बारे में, इसके ऊपर नजर डाल लीजिए। देखिए गोवा में अभी जो सी एम थे वहां पर मनोहर पारिकर जी, हमारे फॉर्मर डिफेंस मिनिस्टर भी थे, उनकी डेथ हो गई। अगर बात माने इलेक्शन की, तो यहाँ पर जो इलेक्शन अभी देखने को मिले थे, जो इससे पहले जो इलेक्शन यहाँ पर हुए थे, यहाँ पर सत्रह सीट जीती गई थी किसके द्वारा, कांग्रेस के द्वारा। तेरह सीट जीती गई थी बी जे पी के द्वारा। टोटल मिलाकर चालीस सीट है यहाँ पर असेंबली में, और इस चालीस सीट में से दस थी अदर्स के पास। तो ये जो थी यहाँ पर देखिए, अगर देखा जाए ढंग से तो इनवाइट करना चाहिए था यहाँ पर किसको, कांग्रेस को बनाने के लिए गवर्नमेंट पर, लेकिन यहाँ पर बी जे पी को इनवाइट किया गया एक तरीके से, और यहाँ पर बी जे पी के द्वारा गवर्नमेंट बना ली गई। पर लेकिन आज की डेट में जो कंडीशन है वो काफी खतरनाक हो गई है, ये एक माइनॉरिटी में गवर्नमेंट पहुंच गई है। और कहीं ना कहीं जो राइटर है वो एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग वे में यहाँ पर चीजों को प्रेजेंट कर रहे हैं। मनोहर पारिकर जी एक तरीके से बी जे पी से कनेक्टेड थे, बी जे पी के मेंबर थे, पर लेकिन उनकी जो इमेज थी वो कंप्लीटली डिफरेंट थी। वो एक तरीके से जिस तरीके से बोला नहीं जाता है कि ए पी जे अब्दुल कलाम सर को बोला जाता था कि वो एक तरीके से जनता के प्रेसिडेंट थे, इसी तरीके से ये भी जनता के सी एम आप लोग इनको बोल सकते हैं। इनकी इमेज इतनी ताकतवर थी कि इनको डिफेंस मिनिस्टर बना दिया गया, और उसके बाद में जब इलेक्शन हुए यहाँ पर दो हज़ार सत्रह में, तो उस टाइम पर इनको वापस लाया गया, क्योंकि बी जे पी को दिख रहा था कहीं ना कहीं स्टेट जो है वो हाथ से निकल जाएगा। हालांकि ज्यादा इंपैक्ट फिर भी इतना देखने को मिला, पर फिर भी कहीं ना कहीं एक हंग असेंबली यहाँ पर हो गई, यानी कि कोई भी मेजोरिटी में नहीं आया। तो अभी जो मिस्टर प्रमोद सावंत जो इनको यहाँ पर अभी सीएम बनाया गया है, ये यहाँ पर ग्यारहवें चीफ मिनिस्टर निकल कर आए हैं। टोटल मिलाकर ट्वेंटी थर्ड टाइम यहाँ पर गोवा में आज तक अगर देखने को मिले नाइनटीन सिक्सटी थ्री से यहाँ पर, इसके अलावा पांच बार प्रेसिडेंट रूल भी लग चुके हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से जो आप लोग देखते हैं पॉलिटिक्स में उतर उतराव मतलब उतराव चढ़ाव आप लोग यहाँ पर देखने को मिले। तो जो हंग असेंबली यहाँ पर बनी उसके बाद में जो पिक्चर निकल कर आई, एक तरीके से कांग्रेस के पास में ज्यादा सीट थी और यहाँ पर जो बीजेपी के पास में कम सीट थी। इसके चलते हुए भी मनोहर पारिकर जी की जो यहाँ पर इमेज थी एक तरीके से मॉडरेट हिंदुत्व को फॉलो करते हैं, वो एक तरीके से एक्सट्रीम लेवल पर नहीं जाते हैं। जो क्रिश्चियन कम्युनिटी के लगभग पच्चीस परसेंट जो पॉपुलेशन है वो भी कहीं ना कहीं इन्हीं को यहाँ पर सपोर्ट करती है, इसीलिए क्योंकि ये एक तरीके से अलग तरीके के इंसान है जो कि कहीं ना कहीं उस तरीके की पॉलिटिक्स में संलिप्त नहीं पाए जाते हैं जो कि एक डर्टी पॉलिटिक्स जिसको आप लोग बोलते हैं। तो बिल्कुल जिस तरीके से आप लोग वाजपेयी जी को भी बोल सकते हैं, अटल बिहारी वाजपेयी जी, वो भी एक बहुत बड़ा गठबंधन साथ में लेकर चले थे। तो कुछ कुछ इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। अब इनके जाने के बाद में तो कंडीशन जो है वो एक तरीके से नियंत्रण में नहीं रहने वाली है इनकी पॉलिटिक्स, और जिनको यहाँ पर अभी चीफ मिनिस्टर बनाया गया है, एक तो ये जो है यहाँ पर माइनॉरिटी में गवर्नमेंट है इनकी, उसके बाद में सीएम बनाया गया, और ऊपर से जो सोशियो इकोनॉमिक जो फैक्टर है जो कि काफी वोलेटाइल यहाँ पर है, इसकी वजह से जो कंडीशन खराब होती है पॉलिटिक्स पॉलिटिकल कंडीशन राज्य के अंदर, तो वो भी बहुत बड़ा इंपैक्ट यहाँ पर डालने वाले हैं सिचुएशन के ऊपर। थोड़ा सा एक बार एनालिसिस कर लेते हैं। देखिए एक बहुत ही कम पॉपुलेशन है यहाँ पर राज्य के अंदर, only fourteen point five nine lakh लोग यहाँ पर आज के डेट में आप लोगों को देखने को मिलेंगे। स्मॉलेस्ट स्टेट है in terms of area Goa को अगर आप लोग देखेंगे मैप में एक बार निहार लीजिए, ये यहाँ पर देखिए महाराष्ट्र और कर्नाटका दो राज्य टच करते हैं गोवा को, तो ये छोटा सा एक राज्य है, पर लेकिन अगर जीडीपी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो काफी अच्छा है यहाँ पर। इस तरीके से आप लोग इसको समझ सकते हैं। फोर्टीन्थ असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज है यहाँ पर, लगभग तीस हजार वोट आप लोगों को देखने को मिलती है। देखिए तीस हजार वोट तो यहाँ पर अगर कहीं इलेक्शन होते हैं हमारी कंट्री में, वहां पर मार्जिन से लोग जीत जाते हैं। तो ये इतने कम वोटिंग जब होती है तो सीधा सीधा ये निकल के आता है कि कहीं ना कहीं एक तरीके से इनको मैनिपुलेट किया जा सकता है। तो ये भी कंडीशन देखने को मिलती है, यानी कि जो जितनी कम जनता होगी उतनी ही आसानी से उनको घुमाया जा सकता है। तो ये भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है जब इलेक्शन होते हैं, तो इसलिए बड़ी सोच समझकर और देखभाल करके इलेक्शन कंडक्ट कराने पड़ते हैं। और इसी के साथ में अगर राज्य के बारे में आप लोग बात करेंगे, जो जमीन की काफी कमी है, जो इकोनॉमी है वो मेनली वो टूरिज्म के ऊपर डिपेंड रहती है। आप लोगों ने भी सुना होगा कई बार कि चलो गोवा घूमने चलते हैं, तो टूरिस्ट जो एक्टिविटी है वो बहुत ज्यादा है यहाँ पर, जिसके ऊपर डिपेंड रहती है। माइनिंग जो कि एक तरीके से आप लोगों को देखने को मिला पिछले कुछ समय में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यहाँ पर इसके ऊपर बैन लगा दिया गया। वेस्टर्न घाट में पड़ता है ये, और इसकी वजह से जो वेस्टर्न घाट के ऊपर कस्तूरी रंगन ये कई सारी रिपोर्ट वहां पर निकल कर आई, उनके द्वारा बोला गया था कि यहाँ पर माइनिंग नहीं होनी है, यानी कि खुदाई नहीं होनी है, खासकर अगर आप लोग वहां से रॉ मटेरियल निकालना चाह रहे हैं वो देखभाल करके काम करना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट में केस गया और सुप्रीम कोर्ट ने फरवरी से यहाँ पर इसके ऊपर बैन लगा रखा है, तो इसकी वजह से यहाँ से भी इनकी इकोनॉमी को कोई ज्यादा फायदा पहुंच नहीं रहा है आज की डेट में। इसी के साथ में जो यहाँ पर कई सारी और कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी, जैसे पॉलिटिकल पैटर्नेज, यहाँ पर चीफ मिनिस्टर जो यहाँ पर जब तक मनोहर पारिकर थे तब तक एक अलग कंडीशन निकल कर आ रही थी, आज की डेट में अलग कंडीशन है। इसी तरीके से रेंट सीकर और यहाँ पर जो जनरेशन है वो डर्टी मनी अलग अलग तरीके से यहाँ पर लेकर आती है, यानी कि पैसा कमाने के साधन तो हैं पर वो नेगेटिव साधन यहाँ पर नजर आ रहे हैं आज की डेट में। अगर उनको आग और ज्यादा बढ़ाया गया तो ये कहीं ना कहीं वो एक तरीके से स्टेट के अंदर काफी गलत माहौल क्रिएट यहाँ पर आज की डेट में कर देंगे। तो देखना यह है कि जो आज की डेट में जो ये एक नई गवर्नमेंट बनकर आ रही है नए चीफ मिनिस्टर के अंडर, अंडर में, ये कैसे सिचुएशन को हैंडल करेगी और इसी के साथ में जो प्रॉब्लम है उनको कैसे टैकल कर कर चला जाएगा और क्या ये यहाँ पर अपनी जो जो इनकी मेजोरिटी है उसको ये साबित कर पाएंगे, तो ये भी देखने वाली बात होगी। तो इसके बारे में एक छोटा सा आर्टिकल आप लोगों को न्यूज एनालिसिस में देखने को मिलेगा, जहां पर आज चेक किया जाएगा कि ये किस तरीके से गवर्नमेंट आगे लेकर चल सकते हैं या फिर नहीं। ओके, आगे बढ़ता हूं। आगे यहां पर बात किया जा रहा है नेक्स्ट आर्टिकल में फॉरेस्ट ड्वेलर के बारे में, यानी कि वो लोग जो फॉरेस्ट के अंदर जंगल में अपने घर बनाकर रहते हैं, वहीं से अपना खान पान का जुगाड़ करते हैं और वहीं पर अपनी फैमिली को यहाँ पर मिलजुल कर इसमें रहते हैं। ये एक तरीके से ग्रुप में भी कई बार आप लोग रहते हुए नजर आएंगे। कई बार आप लोग इनको ट्राइबल लोग भी बोलते हैं और मैक्सिमम आज की डेट में देखेंगे इस तरीके बहुत सारी जो जनता है वो फॉरेस्ट के ऊपर डिपेंड है। इसी को ध्यान में रखते हुए हमारी कंट्री में दो हज़ार छह में फॉरेस्ट जो कंजर्वेशन एक्ट निकल के आया, इसी के साथ में यहाँ पर जो जनता है उसको भी यहाँ पर किस तरीके से हम लोग एक हेल्प प्रोवाइड करा सकते हैं वो बात यहाँ पर की गई। यानी कि जो ये एक्ट तो आया था उन्नीस सौ अस्सी में, पर लेकिन जब चेंज कर कर दो हज़ार छह में जो एक्ट आया उसमें फॉरेस्ट में राइट की बात की गई, खासकर जो फॉरेस्ट ड्वेलर हैं यानी कि उसके अंदर रहने वाली जो जातियां हैं। तो ये कंडीशन अभी देखने को मिली, पर कुछ दिनों से ये अभी काफी न्यूज में है। रीजन क्या है? रीजन ये है कि इनको वहां से निकालने की बात की गई और ये मैटर पहुंचा सुप्रीम कोर्ट में। तो ये बोला गया कि कहीं ना कहीं जो राइट दिए गए थे फॉरेस्ट ड्वेलर को, क्या हम उनको आज के डेट में उनको फॉलो करके चल रहे हैं? एक तरीके से जो राइट दिए गए थे उनको फॉरेस्ट के साथ साथ में उनको जो ग्राम पंचायत होती है वहां पर जो उनका जो लोकल एरिया की जो गवर्नमेंट होती है उनके हाथ में भी पावर दे दी गई कि अगर कोई पर्टिकुलर एरिया में कोई माइनिंग प्रोजेक्ट लगाना है, कोई काम करना है, तो गांव की जो लोकल पंचायत है उससे आप लोगों को परमिशन लेनी पड़ेगी। पर वो भी सारी बातें यहाँ पर साइड में आज के डेट में रख दी गई और फॉरेस्ट लैंड को कहीं ना कहीं डाइवर्ट करा करा जा रहा है आज की डेट में, खासकर किस तरीके से जो माइनिंग करने के लिए, कोई डेवलपमेंट प्रोजेक्ट लगाने के लिए और उसके लिए जो कंपनसेटरी फंड दिया जा रहा है उसको भी इफेक्टिवली यूटिलाइज नहीं किया जा रहा है। तो तमाम ऐसे मुद्दे आज के डेट में आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो जो लोग इनके ऊपर डिपेंडेंट रह रहे हैं तो क्या उनके बारे में क्या सोचा जाए, या तो हम लोग इसके ऊपर कोई क्वेश्चन मार्क ना लगाए, एक तरीके से अनदेखा कर दें, तो क्या ये सही बात रहेगी कि हम लोग इसको अनदेखा कर दें, इसके बारे में कोई बात ही ना करें? ऐसी बात नहीं है, कुछ ना कुछ आंसर देखना पड़ेगा। पर लेकिन मैटर जो है आज के डेट में सुप्रीम कोर्ट में है। सुप्रीम कोर्ट में तेरह फरवरी को एक डिसीजन आया जिसमें यह बोला गया कि यहां पर आज की डेट में जो फॉरेस्ट राइट एक्ट दो हज़ार छह का है, जिसके बारे में मैं अभी बात कर रहा था, ये एक पॉइंट आठ मिलियन आदिवासी और फॉरेस्ट ड्वेलर यानी कि जो आदिवासी कम्युनिटी है और जो फॉरेस्ट में रहने वाले इसके ऊपर डिपेंडेंट है कुछ ऐसे लोग, उनकी एक तरीके से लाइफ लाइन है ये फॉरेस्ट। अगर इनको वहां से निकालेंगे तो फिर कैसे इनको आप लोग हेल्प कर पाएंगे, कैसे इनकी जो डे बाय डे की जिंदगी है वो कैसे चल पाएगी। तो पहले तो खाली करने के लिए बोल दिया गया स्टेट गवर्नमेंट के जिस तरीके से तर्क रखे गए, फिर से सुप्रीम कोर्ट ने उसको रिव्यू किया अपने डिसीजन को और अट्ठाईस फरवरी को स्टे लगा दिया अपने पहले वाले यानी कि तेरह फरवरी वाले डिसीजन पर, और ये बोला कि डिटेल इन्फॉर्मेशन दो मुझे, मेरे सामने रिपोर्ट लेकर आओ कि ये जो लोग हैं यहाँ पर फॉरेस्ट को एक तरीके से बर्बाद कर रहे हैं, नुकसान पहुंचा रहे हैं, वो बात आप लोग दिखाओ मुझे, प्रॉपर रिपोर्ट होनी चाहिए यहाँ पर। कहीं ना कहीं एक तरीके से वन पॉइंट फाइव मिलियन हेक्टेयर जो फॉरेस्ट लैंड है उसको बोला जा रहा है कि मिसयूज भी किया जा रहा है। तो कई तरीके की बातें यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। तो क्या यहाँ पर यह सही बोला जा रहा है, क्या यहाँ पर फॉरेस्ट ड्वेलर को उसके वहां से हटाना चाहिए? अगर वहां से उनको हटा देते हैं तो जिसके हाथ में ये राइट जा रहा है क्या वो यहाँ पर इसको देख रेख कर पाएंगे? क्या वो अपने फायदे के लिए इसका मिसयूज नहीं करेंगे? तो तमाम ऐसी बात यहाँ पर सामने देखने को मिलती है। अगर फॉरेस्ट राइट की आप लोग बात करें तो कहीं ना कहीं देखिए फॉरेस्ट ड्वेलर जो कि फॉरेस्ट में रहते हैं उनके राइट को रिकॉग्नाइज करने के लिए पहले से ही यहाँ पर बातें की गई कि हाँ ऐसा कुछ हम लोगों को करना है, और इवन जो ग्राम सभा है वहां पर लोकल एरिया पर उनको भी पावर दी गई, रेस्पॉन्सिबिलिटी दी गई कि सस्टेनेबली आप लोग को यूज करना है, यानी कि ऐसा नहीं कि वो आप लोग आग लगा दे पूरे फॉरेस्ट में, आप लोग को यूज भी करना है, उसी के साथ में इसको सस्टेन रखना है आने वाली जनरेशन के लिए भी, कंजर्व करना है बायोडाइवर्सिटी को, यानी कि आप लोग यहाँ पर उल्टे सीधे ऐसे इंपैक्ट नहीं डालना है कि यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी खत्म हो जाए, एक तरीके का पेड़ खत्म हो जाए या फिर एक तरीके की कोई जीव जंतु खत्म हो जाए। इसी तरीके से मेंटेन करना है इकोलॉजिकल बैलेंस। तो कहीं ना कहीं अगर इस तरीके को देखकर चला जाएगा तो ये उसमें काफी बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं। और आप लोगों ने सुना ही होगा कि एक्चुअल में अगर कोई प्रॉब्लम होती है लोकल एरिया में तो लोकल इंसान समझता है, यानी कि लोकल एरिया में अगर कहाँ पर पानी भरता है, बारिश होती है, कहाँ पर पानी नहीं मिल पाता है इस टाइम पर, किस तरीके की कंडीशन है लोकल एरिया में, कौन से एरिया में कहाँ पर सड़क खराब है, कहाँ कौन से खंभे से बिजली नहीं जा पा रही है लोगों के पास में, तो ये उस पर्टिकुलर एरिया का लोकल इंसान ही बता पाएगा। तो इसलिए जो लोकल एरिया में लोग रह रहे हैं अगर उनसे ज्यादा कनेक्टिविटी हमारी रहेगी, वो यहाँ पर समझ पाएंगे कैसे कंजर्व करना है आप लोगों को, और उन्हीं की हेल्प लेकर आप लोगों को आगे बढ़ना चाहिए। पर लेकिन ऐसा कुछ किया नहीं जा रहा है और जो फॉरेस्ट राइट एक्ट है उसको भी ढंग से इंप्लीमेंट नहीं किया जा रहा है आज की डेट में। और पहले तो यहाँ पर दो हज़ार छह में ये राइट आया, दो हज़ार नौ में यहाँ पर देखा गया कि किस तरीके से जो कहीं ना कहीं जो ग्राम सभा थी उसके हाथ में जो पावर है विदहोल्ड करने की, पहले उससे आप लोगों को कंसेंट लेना पड़ेगा, उसी के साथ में आप लोगों को उनको बात करनी पड़ेगी, सेटलमेंट करना पड़ेगा चीजों को, यानी कि उनके राइट की भी वहां पर बात की जा रही थी। फर्स्ट टाइम यहाँ पर फॉरेस्ट कम्युनिटी को कोई राइट दिया गया था, डिसीजन मेकिंग में उनको पार्टिसिपेट किया गया था, जो फॉरेस्ट की जो फॉरेस्ट गवर्नेंस थी उसके लिए अकाउंटेबल ठहराया गया था, इकोलॉजिकली इन्फॉर्म्ड यहाँ पर डिसीजन लिए जा रहे थे, यानी कि तमाम सही डायरेक्शन में चीजें चलती हुई नजर आ रही थी। फिर आगे देखने को मिला दो हज़ार सोलह में कंडीशन कुछ चेंज होती है नजर आई। ये उड़ीसा माइनिंग कॉर्पोरेशन की बात की जा रही है। लगभग यहाँ पर एक हज़ार चार सौ एकड़ जो फॉरेस्ट लैंड है, आदिवासी के एरिया की जो लैंड थी उसको ए आयन जो उसको आयरन ओर यानी कि माइनिंग के लिए यूज करने की बात की गई। इसकी वजह से काफी उस एरिया में प्रोटेस्ट वहां पर देखने को मिला। तो उस टाइम पर जो बातें निकल कर आई, कई सारी बातें देखने को मिली। ये तो एक कंडीशन ये थी कि उस टाइम पर जो यहाँ की जो ग्राम सभा थी, ठीक है ना, तो ग्राम सभा की यहाँ पर कुछ ज्यादा सुनी नहीं गई, खासकर जो पर्टिकुलर एरिया था उसको साइड में कर दिया गया और अपने हिसाब से काम करने की बात की गई यहाँ पर। यानी कि कंडीशन कुछ ऐसी निकल कर आई जो यहाँ पर लोकल एरिया में जो पावर दे रखी है, एक तरीके से डेमोक्रेसी की हम बात करें तो उसको साइड में रख दिया गया। और भी ज्यादा कंडीशन यहाँ पर खराब तब हो गई जब दो हज़ार सोलह में मिनिस्ट्री ऑफ इन्वायरमेंट अफेयर के द्वारा यहाँ पर काम क्या किया गया, इन्वायरमेंट एंड फॉरेस्ट के द्वारा ये बोला गया कि कहीं ना कहीं अगर बात की जाए तो देखिए यहाँ पर जो ग्राम पंचायत के हाथ में या फिर यहाँ पर जो ग्राम सभा के हाथ में जो पावर दे रखी है उसको यहाँ पर एक तरीके से यहाँ पर इन्होंने इसको चेक तो किया थोड़ा बहुत, पर लेकिन जो यहाँ पर डिसीजन लिया गया ना तो पब्लिक में लेकर आए। और इसी के साथ में बोला गया कि यहाँ पर इस तरीके से जो यहाँ पर ये लोकल एरिया के हाथ में जो पावर है उससे आप लोगों को कंसेंट लेने की कोई ज्यादा जरूरत है नहीं है। इन प्रिंसिपल अप्रूवल की यहाँ पर बात की गई तो बोला क्या गया कि इसकी कोई जरूरत नहीं है, कि not needed in principle approval. तो इसका मतलब क्या हो गया कि बाईपास करने की कोशिश की जा रही है जो कि फॉरेस्ट राइट एक्ट दो हज़ार छह का आया, तो उसको बाईपास करने का मतलब हो गया एक तरीके से जो यहाँ पर ग्राम सभा है उससे कोई बात ही नहीं करनी है, अपने हिसाब से काम करो। तो जहां पर फॉरेस्ट राइट एक्ट था यहाँ पर इसको वोलेट किया गया, डैमेज किया गया, एलिमिनेट किया गया। जो ग्राम सभा थी उनको डिसीजन मेकिंग से, यानी कि उनमें कोई पार्टिसिपेट नहीं करेगी। अब इसी तरीके से कई सारी ऐसी चीजें थी जैसे फॉरेस्ट ड्वेलर थे उनको कई बार तो वहां से हटाने की भी कोशिश की गई, उस तरीके से वोलेशन किया गया एक तरीके से कई सारी ऐसे जो यहाँ पर लॉ एंड रेगुलेशन थे उनके। तो ये जो कंडीशन यहाँ पर निकल कर आ रही है ये कहीं ना कहीं आप लोगों को ये देखने को मिलेगा कि जो एक तरीके से इंपावर कर रही थी फॉरेस्ट में रहने वाली कम्युनिटी को, ये डिसएम्पावरमेंट होना स्टार्ट हो गया। यानी कि जो लोग यहाँ पर कुछ एक तरीके से पार्टिसिपेट कर रहे थे, अकाउंटेबल थे, कुछ सोच समझकर काम कर रहे थे, वो उनके हाथ से वो पावर छीन ली गई और कहीं ना कहीं जो ग्राउंड होता है डेमोक्रेसी की जो यूनिट है ये, उसको एक तरीके से सदमा लगा यहाँ पर, ये ये बात आप लोग बोल सकते हैं। और कहीं ना कहीं जो वन प्रशासन का जो एक जो वन प्रशासन यानी कि जो फॉरेस्ट गवर्नेंस है वो कहीं ना कहीं एक तरीके से जो ग्राउंड की ये अपराइजिंग हो रही है उसको इग्नोर कर कर अपने हाथ में पावर लेने की कोशिश कर रहा है और उसको सप्रेस करने की भी कोशिश की जा रही है। तो अब सुप्रीम कोर्ट में जो मैटर है उसको यहाँ पर चेक करना है कि जो एक तरीके से फॉरेस्ट और जो हमारी डेमोक्रेसी है उस जो फॉरेस्ट राइट एक्ट में जो तोड़फोड़ की गई है उसको कैसे यहाँ पर सुधारना है। तो सुप्रीम कोर्ट के हाथ में मैटर है, तो देखते हैं जब डिसीजन आएगा कि कैसा सोल्यूशन यहाँ पर इसका निकाला जाता है और कितना राइट उनको दिया जाता है और कौन यहाँ पर फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करता है। तो ये तमाम मुद्दे ऐसे होंगे जिनका यहाँ पर हो सकता है कोई अच्छा सोल्यूशन निकाल कर लाया जाए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। तो आगे देखेंगे अगर कोई ऐसा मैटर निकलता है। तो फॉरेस्ट राइट एक्ट के बारे में बात की जा रही है और ट्राइबल कम्युनिटी और जो जो यहाँ पर फॉरेस्ट ड्वेलर है, जो लोग डिपेंडेंट है फॉरेस्ट के ऊपर, उनके बारे में ये एनालाइज यहाँ पर किया जा रहा है सिचुएशन को। ओके, आगे चलता हूँ। नेक्स्ट आर्टिकल है यहाँ पर ये यूक्रेन के बारे में, और मेनली यहाँ पर जो एक तरीके से लड़ाई चल रही है काफी लंबे समय से, ये है यूक्रेन और रशिया के बीच में लड़ाई। तो आज की डेट में जो प्रेसिडेंट है यहाँ पर यह है पेट्रो पोरोशेंको, ये प्रेसिडेंट है यहाँ पर। अभी थर्टी फर्स्ट मार्च को बोला जा रहा है कि फिर से इलेक्शन होने वाले हैं, तो काफी बड़े मुद्दे हैं इनके सामने, आखिर कैसे उसको टैकल करके चला जाएगा। दो हज़ार चौदह से जब से रशिया के द्वारा क्रीमिया को एनेक्स किया गया, यानी कि एक तरीके से <coughs> सॉरी क्रीमिया के ऊपर कंट्रोल किया गया यहाँ पर रशिया के द्वारा, तब से लेकर लगभग दस हजार लोगों की जान जा चुकी है इस इस सिचुएशन की वजह से। लोकेशन क्या है एक बार देख लीजिए, ये यहाँ पर क्रीमिया हो गया, ये ऊपर यूक्रेन हो गया, यूक्रेन का पार्ट है क्रीमिया, पर लेकिन ये हड़प लिया गया है रशिया के द्वारा, क्योंकि मैक्सिमम जो जनता है यहाँ पर जो लैंग्वेज बोलती है और जो कहीं ना कहीं जो ट्रेडिशन फॉलो करती है वो रसिया का फॉलो करके चलती है। रीजन क्या है, क्योंकि यू एस एस आर का नाम आप लोगों ने सुना होगा जिसका डिसइंटीग्रेशन हुआ था नाइनटीन नाइंटीज़ में, तो तब से लेके यहाँ पर ये इसका पार्ट हुआ करता था यू एस एस आर के टाइम पे रसिया का, पर लेकिन फिर डिसइंटीग्रेशन हो गया, तो इसलिए मैक्सिमम जनता आज के डेट में भी इसी को फॉलो करके चलती है। नीचे ये ब्लैक सी हो गया, अगर ब्लैक सी यहाँ पर अच्छे से कंट्रोल करना है रसिया को तो क्रीमिया के ऊपर उसका कंट्रोल होना जरूरी है। अब इसी के बीच में एक पड़ता है यहाँ पर, यह है क्रेच स्ट्रेट, ठीक है, ये है यहाँ पर ये पर्टिकुलर एरिया। अगर यहाँ से लेकर यहाँ तक कोई सामान, मान लीजिए यूक्रेन के इस वाले एरिया से यूक्रेन के इस वाले एरिया में कोई सामान जाना है तो वो यहाँ से होता हुआ आएगा ये सामान, तो उसको पहले रशिया से परमिशन लेनी पड़ेगी क्रेच स्टेट से, और उसके बाद में ये यहाँ पर जा पाएगा इस तरीके से। यानी कि अपने ही एरिया में जाने के लिए यहाँ पर परमिशन लेनी पड़ती है। आज के डेट में ये कंट्रोल है यहाँ पर रशिया का, और रशिया काफी पावरफुल कंट्री है एज कंपेयर टू अगर यूक्रेन की हम लोग बात करते हैं तो। तो उसी के चलते यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि देखिए कहीं ना कहीं जिस तरीके से यहाँ पर ये कंडीशन बनी दो हज़ार चौदह में, उसके बाद में जी एट कंट्री हुआ करती थी, जी एट में से रशिया को निकाल के जी सेवन बना दिया गया। एक तो ये कंडीशन देखने को मिली। जो पूरी वेस्टर्न वर्ल्ड है उन्होंने यूक्रेन को सपोर्ट किया और इसी के साथ में रशिया को अपोज करना स्टार्ट कर दिया। तो उसी के चलते जो यूरोपियन यूनियन है और जो नेटो है वो भी कहीं ना कहीं एक तरीके से यूक्रेन के साथ में आ गई और एक तरीके से सपोर्ट कर रही है स्ट्रांगली। यहाँ पर एक तरीके से इनको सब सपोर्ट कर रहे हैं यूक्रेन को, और इसी के साथ में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट यूक्रेन ने उनके साथ में साइन किया गया और इसी के साथ में अच्छे से उनके साथ में वर्क कर रहा है आज के में ट्रेड के फील्ड में, जिसकी वजह से रशिया को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है। I am F के द्वारा काफी लार्ज स्केल पर लोन दिया गया यहाँ पर बिलियंस ऑफ रुपीज का, ताकि ये गवर्नेंस को इंप्रूव कर सकें और एंटी करप्शन जो लेजिस्लेशन है उसको भी ढंग से इंप्लीमेंट कर सकें, ताकि करप्शन ज्यादा न देखने को मिले। पर लेकिन आज की डेट में भी जो हाउस होल्ड है उनको गैस जो है काफी हाई प्राइस पर मिल रही है, और कहने का मतलब यह है कि जो लोन दिया गया था यहाँ पर असिस्टेंट दिया गया था I am F के द्वारा, उसको ये इफेक्टिवली यूटिलाइज नहीं कर पाए और लोगों के अंदर भी यहाँ पर आज के डेट में डिसकंटेंट है, और इसी की वजह से जो I am F है वो भी सेटिस्फाई नहीं है इनके द्वारा जो स्टेप उठाए गए हैं उनकी वजह से। तो ये भी एक कंडीशन देखने को मिल रही है। तो जो प्रेसिडेंट है उनका कंसर्न अगर देखा जाए यहाँ पर तो कहीं ना कहीं जो यूक्रेन की अगर पास्ट के आप लोग पॉलिटिक्स उठाकर देखेंगे तो यही है कि कैसे यहाँ पर एक ट्रस्ट लाना है जनता के अंदर, कैसे यहाँ पर एक तरीके से यहाँ पर इसको सारे पूरे यूक्रेन के ऊपर अच्छे से एक ग्रिप बनानी है, क्योंकि रशिया के द्वारा बोला गया है कि अभी रशिया में एक रेफरेंडम टाइप का करवाया गया, उसमें यह बोला गया कि वो कहीं ना कहीं एक तरीके से ये तोड़ देंगे और ज्यादा प्रोविंसेस को यूक्रेन के अंदर से, इतनी ज्यादा पावर ये रखते हैं आज के डेट में रशिया। तो इस तरीके से काफी कंसर्न है इनके अंदर कि कैसे यहाँ पर सिचुएशन को हैंडल करके चला जाएगा, क्योंकि डिस्प्यूट जब से अजोव सी में हुआ है तब से रशिया और इसके बीच में जो खाई है वो और ज्यादा गहरी हो गई है, और तभी से यहाँ पर नेशनल इमरजेंसी भी लगाई गई थी। अब देखने वाली सिचुएशन ये होगी कि इलेक्शन के बाद में क्या यही चुनकर आते हैं, यही चुनकर आते हैं तो क्या सोल्यूशन निकलते हैं, और वो जो नए अगर कोई चुनकर आते हैं तो कैसे रशिया के साथ में रिलेशन रख पाते हैं और क्रीमिया के इशू को कैसे टैकल कर कर चला जाता है। तो ये कुछ मुद्दे होंगे आने वाले टाइम में और जो कि काफी इंटरेस्टिंग होंगे। तो हल्का सा ओवरव्यू आप लोगों को होना चाहिए एक्चुअल में इस पर्टिकुलर एरिया में चल क्या रहा है।
आइए एक बार अपनी कंट्री कंपेयर में एक बार लोकेशन भी देख लीजिए ताकि आप लोग लंबे समय तक याद रख सकें। हमारा प्यारा भारत बीचों बीच, थोड़ा जूम करके देखेंगे तो आप लोगों को लेकर चलते हैं अब यहाँ पर ब्लैक सी वाले एरिया में, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये है पर्टिकुलर एरिया, थोड़ा जूम करते हैं, ये हो गया यहाँ पर ब्लैक सी, ये ऊपर हो गया यूक्रेन और ये हो गया क्रीमिया, ठीक है। तो ये है पर्टिकुलर मुद्दा जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे थे। तो अपनी कंट्री के रेफरेंस में अगर आप लोग देखेंगे तो लंबे समय तक इसको याद रख पाएंगे, इस तरीके से इसको जरूर देखिए एक बार। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर यहाँ पर बालाकोट की बात की जा रही है, पुलवामा अटैक हुआ, फिर उसके बाद में बालाकोट और फिर एयर स्ट्राइक यहाँ पर एक छोटी सी पाकिस्तान के द्वारा भी की गई। तो तमाम मुद्दों का एनालाइज किया जा रहा है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि पोस्ट पुलवामा अटैक जो टाइमलाइन है वो शो करती है कि India did not cross any Pakistani red line. तो ये आप लोगों को एक्सप्लेन करना है, यानी कि जहां पर थे अगर देखा जाए घुमा फिराकर हम लोग वहीं पर ही खड़े हुए हैं। इतना बड़ा जो यहाँ पर हा हुल्ला हुआ उसका कोई एग्जैक्ट इंपैक्ट आप लोगों को पड़ता हुआ नजर नहीं आया। यानी कि सिचुएशन जो है आज के में इंडिया और पाकिस्तान के बीच में वो रिटर्न हो गई है फिर से नॉर्मल। जो हाई कमिश्नर थे एक दूसरे कंट्री के द्वारा विड्रॉ कर लिए गए थे वो फिर से वापस जा चुके हैं, कंसल्ट कर रहे हैं, एक दूसरे की कंट्री में वापस जा चुके हैं और फिर से सिचुएशन नॉर्मल हो रही है। करतारपुर कॉरिडोर के ऊपर बात करनी फिर से स्टार्ट हो गई है। जो मसूद अजहर को बैन करने की कोशिश की गई थी वो फिर से पहले की तरह ही है, जैसे कि जैसे कि पहले चाइना ने रोका गया दो हज़ार नौ में और दो हज़ार सत्रह में फिर से चाइना के द्वारा रिपीट कर दिया गया और फिर से हम लोग उसको एक डेजिग्नेटेड टेररिस्ट की लिस्ट में नहीं डाल पाए। तो क्या यहाँ पर कुछ चेंज हुआ? अगर चेंज हुआ तो क्या चेंज हुआ? तो उन सब क्वेश्चंस के ऊपर यहाँ पर नजर डाली जा रही है। तो आइए कुछ फैक्ट्स के ऊपर नजर डालते हैं। फोर्टीन फरवरी को यहाँ पर आदिल अहमद दार के द्वारा हमारी कंट्री की जो सी आर पी एफ का एक जत्था था उसके ऊपर अटैक किया गया और लगभग चालीस जवान हमारे शहीद हो गए। क्लेम लिया गया यहाँ पर, रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर दिखाई गई जैसे मोहम्मद के द्वारा कि हम लोगों ने ये अटैक कराया है। फिर यहाँ पर क्या हुआ, हम लोगों ने काफी स्टेप उठाए यहाँ पर पाकिस्तान को आइसोलेट करने के लिए, पर लेकिन हम ऐसा कुछ कर नहीं पाए। यानी कि ये हुआ पर लेकिन हम लोग ऐसा कुछ कर नहीं पाए आइसोलेट। हमने छोटे छोटे स्टेप उठाए जैसे कि मोस्ट फेवरेट नेशन का दर्जा हम लोगों ने छीन लिया, पर लेकिन इनडायरेक्ट वे में ये रिवर्स फायर किया हमको, हमारे ही ट्रेड का नुकसान हुआ क्योंकि पाकिस्तान को हम लोग मैक्सिमम कम्युनिटी एक्सपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट नहीं करते हैं। तो अगर मोस्ट फेवरेट नेशन का दर्जा हम लोग छीन रहे हैं तो इनडायरेक्ट वे में अपने ही ट्रेड को हम लोग नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो ये कंडीशन यहाँ पर देखने को मिली। हम लोगों ने अनाउंस किया कि जो पाकिस्तान में पानी जाता है यहाँ पर इंडस रिवर का, तो हम लोग उसको रोकेंगे, पर लेकिन हम लोगों ने जो एक्चुअल में बात की वो की थी रवि, ब्यास और सतलज, ये तीन रिवर जो कि हमारी रिवर है, हम लोग उनका पानी यहाँ पर रोकेंगे, यानी कि हमारे हिस्से का भी पानी जो पाकिस्तान में जा रहा है उसको हम लोग कंट्रोल करेंगे। पर लेकिन ये भी अभी नहीं होने वाला है क्योंकि हमारे पास में कोई ऐसा तामझाम ही नहीं है, ऐसी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि हम लोग इसको रोक सकें। ये भी आगे आने वाले टाइम में लगभग पांच साल में इंप्लीमेंट किया जाएगा। तो ये भी इनएडुकेट कमेंट यहाँ पर निकल के आया जो कि खासकर जनता को शांत करने के लिए बोला गया। इसी के साथ में यहाँ पर फरवरी छब्बीस डजन्स ऑफ मिराज, लगभग यहाँ पर जो दो हज़ार के जो जो दो हज़ार मिराज थे यहाँ पर, यानी कि लगभग बारह जो मिराज थे यहाँ पर, उन्हें पाकिस्तान के अंदर एंटर किया और पाकिस्तान के एयर स्पेस में जाकर हम लोगों ने फर्स्ट टाइम एल ओ सी के अंदर जाकर साठ किलोमीटर हम लोगों ने अटैक किया और इसको हम लोगों ने ऑलरेडी बोल दिया नॉन मिलिट्री प्रीएम्प्टिव एक्शन, यानी कि हम लोगों का कोई ऐसा मुद्दा नहीं था कि हम लोग वहां पर जनता के ऊपर कोई अटैक करें या उनकी मिलिट्री के ऊपर कोई अटैक करें। हम लोगों ने ये टेररिस्ट को टारगेट करने के लिए ओनली अटैक किया है।
इसके बाद में एक नया मुद्दा स्टार्ट हो गया। यहाँ पर क्या क्या इवेंट हुए, क्या क्लेम किया गया। पाकिस्तान ने ये तो बोला कि हमारे एयर स्पेस को यहाँ पर उल्लंघन किया गया है इंडियन एयर फोर्सेस के द्वारा, तो यहाँ पर आए हैं, पर लेकिन कुछ ऐसी बात यहाँ पर नहीं बोली गई कि इन्होंने रिटेलिएटरी जो मेजर किया यहाँ पर पाकिस्तान ने भी, कहीं ना कहीं आप लोग देखते हैं वो भी इंडियन एयर जो स्पेस है उसमें आकर घुसा है। इससे क्या इससे क्या लगता है, इससे ये लगता है कि उन्होंने ये भी दिखा दिया कि आप लोग का भी जो ए, जो आप लोग का भी जो एरिया है वो इतना ज्यादा सेफ या सिक्योर नहीं है कि कोई वहां पर आ नहीं सकता, हम लोग भी वहां पर आ सकते हैं। इसी के चलते दोनों की जो डॉग फाइट चल रही थी एक तरीके से, उसमें हमारी कंट्री के जो पायलट थे वर्धमान जी अभिनंदन, तो यहाँ पर ये मिग इक्कीस जो यहाँ था ये क्रैश हो गया और इसकी वजह से पाकिस्तान की कस्टडी में चल गए। तो पाकिस्तान के हाथ में एक तरीके से ये एक हड्डी लग गई है, वो नहीं बोलते हैं कि हाँ कि एक तरीके से एक अपॉर्चुनिटी लग गई कि हाँ इस तरीके को ये लेके घूम रहे हैं। तो पाकिस्तान को ये लगा कि एक अपॉर्चुनिटी आ गई हमारे हाथ में, तो उन्होंने उसको उस तरीके से अपना जो थी एक इमेज जो खराब हो गई थी उसको रिस्टोर करने की कोशिश की गई। यानी कि उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला कि हम लोग आपके जो पायलट है उसको छोड़ रहे हैं और टेंशन को डीएक्सीलेट करने की कोशिश की, यानी कि टेंशन को कम करने की कोशिश की गई। हालांकि दोनों साइड से पाकिस्तान ने बोला कि हमारे यहाँ पर कोई लोग नहीं मारे गए हैं और यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के द्वारा बोला गया कि ढाई सौ से तीन सौ लोग या फिर चार सौ लोग ऐसे ऐसी क्लेम निकल कर आए। एयरफोर्स ने कुछ भी ऐसा क्लेम करने से मना कर दिया। उन्होंने बोला कि हम लोगों ने गिना नहीं कि किस किस को वहां पर किस किस के ऊपर वो बम पड़े हैं और कौन यहाँ पर मारा गया है। तो देखिए अगर इस तरीके से आप लोग देखेंगे तो दोनों तरीके से कुछ ऐसे फैक्ट, ऐसे कोई डायरेक्ट फैक्ट नहीं थे जिनके बारे में हम लोग बात कर सकें। यानी कि कोई बोलता है कि कैजुअलिटी हुई है, पाकिस्तान बोलता है कोई भी कैजुअलिटी यहाँ पर बालाकोट में नहीं हुई है। तो इस तरीके से इनके ऊपर भी कहीं ना कहीं जो ये अटैक किया गया है इनडायरेक्ट वे में, तो ये भी कहीं ना कहीं एक तरीके से आप लोग उसको उस तरीके से देख सकते हैं कि जनता को शांत करने के लिए कि हाँ हम लोगों ने जो पुलवामा अटैक हुआ था उसका एक तरीके से बदला हम लोगों ने लिया है। पाकिस्तान के द्वारा भी कई सारी बातें बोली गई। सबसे पहले तो ये बोला गया कि पाकिस्तान के द्वारा जब सत्ताईस नेक्स्ट डे ही यहाँ पर जब स्ट्राइक की गई इंडिया की साइड में आकर, तो उन्होंने ये शो कर दिया कि हमारा एरिया भी कोई ज्यादा सेफ नहीं है, हम भी वनरेबल हैं, पाकिस्तान भी आकर हमारी कंट्री में घुस सकता है, ऐसा उनके द्वारा यहाँ पर शो करने की कोशिश की गई। पहले तो उनके द्वारा झूठ बोला गया कि दो जो इंडियन जेट है वो उनके द्वारा मार गिराए हैं, फिर उन्होंने बोला कि दो नहीं थे वो एक था, पता नहीं गिनती में कमजोरी हो गई उन्होंने, हो सकता है कि अपना अपनी ही कंट्री का मार गिराया हो, तो ऐसा भी हो सकता है, ठीक है, उसको भी काउंट कर लिया कि यार ये तो हम लोगों ने इंडिया का गिरा दिया। चलिए जो भी है, तो फिर यहाँ पर जो बात निकल कर आई वो निकल कर आई कि एफ सिक्सटीन यूज किया गया। एफ एफ सिक्सटीन जो फाइटर है ये यू एस ए के द्वारा इनको दिया गया था। तो यहाँ पर ये एक ऐसा है जिसके ऊपर यहाँ पर ये नॉर्मली ये advance medium range air to air missile इसके ऊपर रख सकते हैं, जो कि कैरी कर सकते हैं ओनली एफ सिक्सटीन। तो इसी के बारे में बात की गई। तो ये जो हुआ था यहाँ पर ये तमाम मुद्दे चल ही रहे थे कि फिर उसके बाद में यहाँ पर बोला गया कि इंडियन पायलट को छोड़ना है, रिटर्न करना है। और इसी के साथ में चाइना जो कि ऑल वेदर फ्रेंड है उसने भी यू एन सिक्योरिटी काउंसिल में कहीं ना कहीं पाकिस्तान के साथ में जाकर खड़ा हो गया।
तो एक्चुअल में अगर आप लोग रियलिटी देखेंगे तो एक्चुअल में कुछ चेंज नहीं हुआ, एक तरीके से हा हुल्ला हुआ और फिर से उसी पोजीशन पर आ गए जहां से हम लोग स्टार्ट हुए थे। हमारी कंट्री के जो कमांडर थे वो वापसी आ गए हमारी कंट्री में और इसके चलते कहीं ना कहीं यू एस ए को एक एंट्री मिल गई। यानी कि जैसे ही एफ सिक्सटीन का मुद्दा आया, यू एस ए को एंट्री मिल गई कि हाँ ये क्या हो रहा है, हमारे द्वारा दिया गया यहाँ पर एक फाइटर गलत तरीके से यूटिलाइज किया जा रहा है या फिर मिसयूज किया जा रहा है। तो उसी के चलते यू एस ए भी देखिए एक हद तक कहीं ना कहीं एक लिमिट में काम कर सकता है। क्यों? क्योंकि तालिबान के साथ में बात करनी है, अफगानिस्तान से बाहर निकलना है, तो यू एस ए को जो कि दोहा में भी बात चल रही है, पाकिस्तान का साथ चाहिए ही चाहिए। तो डोनाल्ड ट्रंप ने भी कहीं ना कहीं वहां से जब भी ये किम जोंग उन के साथ में मिलकर आए, यहाँ पर ये गए थे ये वियतनाम के अंदर में, तो आते ही इन्होंने जो बात की, ऐसे कमेंट किए, उसके मीटिंग के बारे में ज्यादा बात नहीं की, सीधे सीधे ये बोला कि कहीं ना कहीं इंडिया और पाकिस्तान की साइड से कुछ अच्छी न्यूज आने वाली है, यानी कि दोनों में शांति देखने को मिलने वाली है। सऊदी अरेबिया और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स जो कि यू एस ए के अलाई हैं, उनके द्वारा भी पूरा यहाँ पर एक तरीके से काम करने की कोशिश की गई ताकि दोनों कंट्री के बीच में जो टेंशन है यहाँ पर ये कम हो जाए। तो ये एक तरीके से फाइनेंस पैकेज भी देते हैं, काफी हद तक पाकिस्तान को सपोर्ट करते हैं फाइनेंशियली भी दोनों कंट्री। तो ये भी एक अलग सिचुएशन यहाँ पर देखने को मिली। देखिए ऐसी कोई कंडीशन यहाँ पर बनी नहीं कि न्यूक्लियर बम की बात की जाए, पर फिर भी जो यहाँ पर बार बार ये परमाणु बम विस्फोट की जो बात की जा रही है एक तरीके से कि इतना बड़ा मुद्दा हो गया, ये होने वाला है, वो होने वाला है, वो ऐसा कुछ दिखा नहीं। पाकिस्तान की फोर जो न्यूक्लियर रेड लाइन है, यानी कि एक तरीके से पाकिस्तान को जिस पर कंट्रोल किया जा सकता था, उसमें हम लोगों ने किसी पर वार नहीं किया। सबसे पहले पाकिस्तान की अगर बात करें, कोई बड़ी टेरिटरी हम लोगों ने कैप्चर की नहीं की। दूसरी बात की जाए, क्या पाकिस्तान की मिलिट्री को कोई लॉस हुआ जो कि यहां पर बहुत बड़ा लॉस हो और उसकी वजह से उनको लगे कि सेटबैक हो गया, हाँ कुछ किया जाए तो इंडिया आपस में कर सकता है, कुछ नहीं हुआ। पाकिस्तान की इकोनॉमी को कोई ज्यादा लॉस हुआ? कुछ नहीं हुआ। मोस्ट फेवरेट नेशन का दर्जा छीना गया, हमारी इकोनॉमी को लॉस हुआ। पाकिस्तान में कोई पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी आई? ऐसा कुछ भी नहीं आया। तो इनडायरेक्ट वे में अगर आप लोग देखेंगे पाकिस्तान पर कोई फर्क नहीं पड़ा जो हम लोगों ने वहां पर बालाकोट में जाकर बॉम्ब गिराया। ये एक तरीके से हम लोगों की जनता के अंदर जो रोष था उसको सांत्वना देने के लिए ये काम किया गया है। पाकिस्तान आज के डेट में भी वही सिचुएशन में है और फिर से वही हरकतें कर रहा है जो उसको पास्ट से करता हुआ आ रहा है। यानी कि एक तरीके से जो इतना बड़ा ये एक तरीके का पूरा ड्रामा क्रिएट हुआ, इसके चलते कुछ भी ऐसा इस कुछ भी ऐसी लगाम नहीं किसी गई पाकिस्तान के ऊपर जो कि हम लोग ये बोले कि हाँ कि अब पाकिस्तान हमारे कंट्रोल में है और पाकिस्तान ऐसी हरकतें नहीं करेगा। और कहीं ना कहीं जो मैंने अभी आप लोगों को बताया कि ये एक तरीके से टेम्परेरी इमोशनल सेटिस्फेक्शन था जो हमारे जवान शहीद हुए थे पुलवामा अटैक में, कि हम लोगों ने पाकिस्तान को पनिश कर दिया है और इसीलिए हम लोगों ने इसको नॉन मिलिट्री और प्री एम्प्टिव एक्शन अपने आप ही बोल दिया। तो इसका मतलब क्या हो गया, पाकिस्तान की आर्मी की पॉलिसी में तो कोई चेंज आने वाला ही नहीं है, क्योंकि उनके ऊपर तो कोई अटैक ही नहीं हुआ, उनके ऊपर तो कोई कंट्रोल ही नहीं हुआ और सारे जो जो भी यहाँ पर जिहादी ग्रुप हैं वो पाकिस्तान की आर्मी के द्वारा सपोर्ट किए जाते हैं। तो फिर से हम लोग वहीं पर ही खड़े हुए हैं इस पूरे ड्रामे के बाद भी जहां से हम लोगों ने स्टार्ट किया था। यानी कि एक तो फैक्चुअल कोई डिटेल नहीं है, अगर हम लोग बोले कि हाँ ऐसा कुछ चेंज होने वाला है, पोस्ट बालाकोट भी क्वेश्चन बहुत सारे ऐसे हैं जो कि अनसोल्व है, जो स्टार्टिंग से स्टार्ट किया गया था कि हाँ पाकिस्तान के अंदर क्या चेंज हो रहा है, क्या पाकिस्तान इससे कंट्रोल हो पाएगा, क्या पाकिस्तान को हम लोग सेग्रीगेट कर पाएंगे, क्या यहाँ पर मसूद अजहर को कंट्रोल कर पाएंगे, तो कुछ भी ऐसा देखने को नहीं मिला। तो ये सिचुएशन है यहाँ पर। तो इसके बारे में आप लोगों को कमेंट करने के लिए पूछा जा सकता है, एनालाइज करने के लिए पूछा जा सकता है।
क्या जो इतना बड़ा इशू बना क्या उससे कोई रिजल्ट निकल कर आया? तो इनडायरेक्ट वे में कोई रिजल्ट निकल कर नहीं आया। पर लेकिन अगर दूसरी साइड देखेंगे तो कुछ हद तक आप लोग बोल सकते हैं कि कुछ कंट्री ने हम लोगों को सपोर्ट किया कि हाँ ऐसा कुछ कर सकते हैं, कुछ कंट्री आज के डेट में भी सपोर्ट कर रही है हम लोग को। तो पहले के कंपेयर में कुछ तो चेंज आया, ऐसा नहीं बोल सकते कि बिल्कुल भी चेंज नहीं आया, कुछ चेंज आया राइटर के हिसाब से बिल्कुल चेंज नहीं आया, पर लेकिन कुछ चेंज आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर पास्ट में पहले कोई कंट्री हम लोग को सपोर्ट नहीं करती थी, आज के डेट में कंट्री हम लोग को सपोर्ट कर रही है। पाकिस्तान को पहले ऐसे लगता था कि हम लोग अपनी हद में रहेंगे, इससे बाहर नहीं जाएंगे, आज के डेट में हम लोग अपनी हद से बाहर जाकर उनके ऊपर अटैक कर रहे हैं। तो ये वाली साइड भी आप लोगों को ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग इसको आंसर को एनालाइज करके क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश कीजिएगा, ओके, कि पोस्ट जो यहाँ पर पुलवामा अटैक हुआ है क्या क्या कंडीशन दोनों कंट्री के बीच में बनी है और आप लोग उसको कैसे देखते हैं। ओके, आगे चलते हैं। अमिताभ कांत सी ई ओ ऑफ नीति आयोग के द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है एजुकेशन के बारे में। अगर बात करें एजुकेशन के फील्ड में तो एजुकेशन बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, खासकर एक तो अगर कोई एजुकेट लोग है, एजुकेट एजुकेशन अच्छी लेकर आ रहा है तो उसको फ्यूचर में इंप्लॉयमेंट के चांसेस काफी ज्यादा हैं। इसी के साथ में एजुकेशन के फील्ड में भी काफी ज्यादा इंप्लॉयमेंट आप लोगों को देखने को मिलता है, खासकर से टीचर हो गए या फिर कॉलेज यूनिवर्सिटी में एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ हो गए, तो बहुत सारा यहाँ पर लार्ज स्केल पर इंप्लॉयमेंट जनरेट का भी काम करता है एजुकेशन सिस्टम। ये जो आर्टिकल है यहाँ पर हरियाणा की केस स्टडी लेकर चलता है। सॉरी वन मिनट, पता नहीं बार बार हिचकी आ रही है, इतना याद मत किया करो मुझे, ठीक है। हैप्पी होली बोल दिया ना मैंने, एंजॉय करो अब अच्छे से। <laughs> चलिए कोई नहीं, आगे बढ़ते हैं। तो हरियाणा का यहाँ पर एक तरीके से जो उदाहरण लिया गया है, ओके, तो जो उदाहरण लिया गया हरियाणा का, उसमें यह समझाया गया है कि हरियाणा के द्वारा काफी स्टेप उठाए गए हैं एजुकेशन को रिफॉर्म करने के लिए। कई सारे स्टेक होल्डर आप लोगों को देखने को मिलते हैं जिनके द्वारा यहाँ पर पार्टिसिपेट किया गया एजुकेशन को इंप्रूव करने के लिए। तो हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा क्रिएट किया गया एक तरीके का एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक जिसको बोला गया सक्षम। सक्षम का मतलब होता है एबिल्ड या फिर स्किल्ड। तो इसके तहत यहाँ पर यह बोला गया कि अस्सी परसेंट या, या फिर इससे ज्यादा स्टूडेंट जो यहाँ पर ग्रेड लेवल के कॉम्पिटिटिव के लिए जो यहाँ पर एक तरीके से रहते हैं उनके, यानी कि कहने का मतलब यहाँ पर यह या तो फिर अस्सी या फिर उससे ऊपर का अगर ये स्टाफ है, अगर उसको हम लोग कॉम्पिटेंट बना देते हैं तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है वो एक सक्षम ब्लॉक के उसमें कैटेगरी में आ जाएगा। स्टेट ऑफिशियल के द्वारा नॉमिनेट किए गए कि सक्षम ब्लॉक हम लोगों को बनाने हैं, सक्षम घोषणा की जाएगी उसके तहत यहाँ पर, तो ताकि कॉन्फिडेंस लोगों के अंदर आ सके कि हाँ ये पर्टिकुलर एरिया के जो लोग हैं यहाँ पर वो काफी सक्षम है और इस तरीके से काम यहाँ पर किया जा रहा है ताकि लोगों को और ज्यादा सक्षम यहाँ पर बनाया जाए। और वो सक्षम कितने हैं ये भी जो असेसमेंट किया जाएगा वो थर्ड पार्टी के द्वारा असेसमेंट किया जाएगा कि क्या रियलिटी में ये सक्षम है। तो अगर कोई ब्लॉक यहाँ पर सक्षम यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया गया, इसके मतलब ये कि जो ऑफिशियल है वहां पर उनको रिकॉग्नाइज कर दिया गया, इतनी पावर उनके अंदर दे दी गई एक तरीके से ऑटोनोमस, कि एक तरीके से चीफ मिनिस्टर के साथ में उनको कंपेयर किया जा रहा है कि चीफ मिनिस्टर से कम नहीं वो देखने को मिलेंगे यहाँ पर, ऑर्गेनाइज कराएंगे अपने हिसाब से जो भी उनको काम करना है। और अगर इस तरीके से कई सारे ब्लॉक यहाँ पर ये इस तरीके से सक्षम डिक्लेयर कर देते हैं तो इस तरीके से पूरा डिस्ट्रिक्ट को भी आगे चलकर सक्षम डिक्लेयर किया जाएगा। तो इस तरीके से जो थर्ड पार्टी असेसमेंट यहाँ पर किया जा रहा है, अभी चौरानवे ब्लॉक में चौरानवे ब्लॉक एक सौ उन्नीस ब्लॉक में से ये सक्षम डिक्लेयर कर दिए गए हैं। तो ये कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर अस्सी परसेंट या फिर उससे ज्यादा आज की डेट में जो लर्निंग आउटपुट यहाँ पर निकल कर आ रहा है, जो कि लगभग दो हज़ार चौदह में ओनली चालीस परसेंट था। तो एक लार्ज स्केल पर ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पर देखने को मिल रहा है हरियाणा के अंदर। और ये इस तरीके से और भी बहुत सारे राज्यों के लिए एक तरीके से मॉडल ये स्टेट बन चुका है अगर इसको इंप्लीमेंट करना चाहते हैं तो। तो कहीं ना कहीं देखिए लाभ तो होता ही है अगर कॉम्पिटिटिव इस तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन निकल के आता है और इस तरीके से मिलकर काम करते हैं और उसको फिर अचीव भी कर रहे हैं तो अच्छा आउटपुट आप लोगों को देखने को मिलेगा। यानी कि एक इंसान काम कर रहा है और मिलकर सब एक साथ काम कर रहे हैं तो काफी कुछ आप लोगों को चेंज होता हुआ नजर आता है। और नीति आयोग भी इसी के अंदर बिलीव करता है कि एक कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म होना चाहिए, यानी कि संघवाद का ढांचा ऐसा होना चाहिए जिसमें कंपटीशन हो राज्य के अंदर भी और राज्य और राज्यों के एक दूसरे राज्य के साथ में भी। तो इसी के चलते जो state level school education quality index तैयार किया गया था उसको भी यहाँ पर उसके बारे में बात की जा रही है। एजुकेशन परफॉर्मेंस को देखने के लिए यहाँ पर डेटा पब्लिक डोमेन में रखा जाएगा, जो भी एजुकेशन किसकी परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी। दो बातों में फोकस किया गया यहाँ पर जो रैंकिंग है वो सबसे पहले तो वेल परफॉर्मिंग जो स्टेट है उनकी ओवरऑल परफॉर्मेंस देखी जाएगी। दूसरा डेल्टा रैंकिंग बोला गया, यानी कि जो लेवल है वो कितना इंप्रूव हुआ है जिसके बेस ईयर के तैयार में, यानी कि पहले मान लीजिए बेस ईयर रखा गया दो हज़ार छह, दो हज़ार छह के कंपेयर में कितना बढ़ा है पहले तो ये देखा जाएगा, और फिर ओवरऑल कितनी परफॉर्मेंस है वो देखी जाएगी, उसके बेस पर ये रैंकिंग यहां पर तैयार की जाएगी। इसी के चलते जो एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट है यानी कि पिछड़े हुए डिस्ट्रिक्ट, उनको भी काफी फोकस अलग से दिया गया है। पांच क्रूशियल फैक्टर एजुकेशन उनमें से एक है जो कि लगभग तीस परसेंट यहां पर यह काउंट करके चलती है। तो जैसे विरुधुनगर तमिलनाडु का जो कि काफी पिछड़ा हुआ डिस्ट्रिक्ट माना जा रहा था, इसी तरीके से नुआपाड़ा उड़ीसा का, यह यहाँ पर यह यहाँ पर गुमला ये झारखंड का, सिद्धार्थनगर उत्तर प्रदेश का। तो इस तरीके से आप लोग यहां पर देख सकते हैं। इसी तरीके से यहां पर यह है विजयनगरम, यह है कहां का, आंध्र प्रदेश का। इन डिस्ट्रिक्ट में रिमार्केबल चेंज देखने को मिला इन सब प्रोसीजर की वजह से। तो आने वाले टाइम में और अच्छे से इंप्लीमेंट किया जाएगा और और लार्ज स्केल पर आप लोगों को चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो ये था कंप्लीट आर्टिकल जिसके बारे में हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है आज की डेट में जो पेटेंट लिए जाते हैं, यानी कि जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट करके हमारी कंट्री के द्वारा पेटेंट लिए जाते हैं, दो हज़ार अठारह में आकर उनकी संख्या बढ़ती हुई नजर आ रही है, ऐसा कुछ यहाँ पर डेटा के द्वारा बोला जा रहा है। इसी तरीके की जो ग्रोथ देखने को मिली थी वो दो हज़ार ग्यारह में देखने को मिलती है, अब फिर से दो हज़ार अठारह में इसी तरीके की ग्रोथ हम लोग को देखने को मिल रही है। अगर सबसे ज्यादा पेटेंट की आप लोग बात करें तो ये कहां पर आप लोगों को देखने को मिलती है एशिया के अंदर, तो चाइना है सबसे ज्यादा, फिर जापान, फिर साउथ कोरिया और अदर्स में मिलाकर आप लोगों को दूसरी कंट्री। नॉर्थ अमेरिका में देखेंगे अगर आप लोग यहाँ पर तो सबसे ज्यादा आप लोग यहाँ पर जर्मनी देखने को मिलेगा, फिर आप लोगों को अदर्स भी यहाँ पर है फ्रांस, स्विट्जरलैंड, स्वीडन, यू के, ये आप लोगों को देखने को मिलते हैं पेटेंट की अगर बात करें तो। और अगर पर्टिकुलर इंडस्ट्री की बात करें हमारी कंट्री में तो सबसे ज्यादा फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री ये तीन हजार नौ सौ अड़तालीस पेटेंट देखने को मिले। अदर जो यहाँ पर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है उसके अंदर देखने को मिले। बाकी बेसिक केमिस्ट्री अलग अलग जैसे ट्रांसपोर्ट का यहाँ पर आप बायोटेक या फिर मेडिकल, ये इनमें भी अलग अलग पेटेंट देखने को मिले। तो काफी लार्ज स्केल पर हमारी कंट्री में भी आज के डेट में ये चीजें निकल कर आ रही हैं, यानी कि सपोर्ट किया जा रहा है रिसर्च एंड डेवलपमेंट को और एक अच्छे डायरेक्शन में हम लोग चलते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये हल्का सा आइडिया आप लोग इसके बारे में रख सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है यहाँ पर जो प्रीलिम्स फोकस न्यूज है, यहाँ पर जो अभी नए सी एम नाम है यहाँ पर प्रमोद सावंत, तो यहाँ पर जो अभी चुनकर आए हैं, अब इनको फ्लोर टेस्ट यहाँ पर देना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि क्या यहाँ पर ये फुल गवर्नमेंट है, इनके पास में गवर्नमेंट चलाने का अधिकार है, फुल मेजोरिटी है, तो वो चेक किया जाएगा। तो देखते हैं कैसे यहाँ पर बात चलती है। ग्यारह मेंबर यहाँ पर कैबिनेट में से दो सी एम डिप्टी सी एम यहाँ पर बनाए गए हैं। आगे चलते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है राजनाथ सिंह जी की अध्यक्षता में दो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर यहाँ पर बनाए गए। उन ग्रुप ऑफ मिनिस्टर में एक तो था एंटी लिंचिंग, यानी कि जो मॉब लिंचिंग होती है, भीड़ मिलकर किसी एक पर्टिकुलर पर्सन को मार देती है। दूसरा था prevention sexual harassment of women at work places, यानी कि जो सेक्सुअल हरासमेंट किया जाता है महिलाओं का वर्क प्लेसेस पे, उसका सोल्यूशन निकालना था। पर लेकिन जैसे ही मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगा, इसकी कोई ज्यादा मीटिंग भी नहीं हुई और ये ठंडे बस्ते में डाल दिए गए, जो कि काफी इंपॉर्टेंट मुद्दे थे, इनको ध्यान ही नहीं दिया गया। आगे बात करते हैं यहाँ पर हमारी कंट्री की जो नेवी है उसके द्वारा सपोर्ट प्रोवाइड कराई जा रही है मोजाम्बिक को। मोजाम्बिक में अभी साइक्लोन देखने को मिला, जिसको साइक्लोन इदाई भी बोला गया, I D A I. तो इसके बारे में याद रखिएगा, काफी कुछ यहाँ पर कंडीशन खराब देखने को मिली, तो हमारी नेवी के द्वारा यहाँ पर humanitarian humanitarian assistance and disaster relief provide कराया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट जो न्यूज है यहाँ पर ये है पी सी घोष के बारे में, यानी कि पिनाकी चंद्र घोष फर्स्ट लोकपाल है हमारी कंट्री के, जो कि अपॉइंट किए जाते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा। तो यहाँ पर इन्हीं के साथ में anti corruption watchdog ombudsman picture में आ गई है और यहाँ पर इसी के आठ मेंबर भी आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं, जो कि प्रेसिडेंट के द्वारा ही अपॉइंट किए जाते हैं। तो हल्का सा आइडिया इसके बारे में रख सकते हैं। बाकी तीस बाकी बीस मार्च को यहाँ पर वर्ल्ड स्पायरो डे भी यहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है, ताकि स्पायरो जो कि आप लोगों को गोरैया जो देखने को मिलती है, किस तरीके से उनको बढ़ाया जाता है, ये यहाँ पर देखते हैं। इनके घर बना रखे हैं, खासकर पौंडीचेरी में ये ये इस तरीके की पिक्चर देखने को मिली, जो कि काफी अच्छी लगी, मुझे लगा आप लोगों के साथ में शेयर कर देनी चाहिए। आगे चलते हैं यहाँ पर यू के के द्वारा बोला गया एक्सटेंड करने के लिए उनतीस मार्च को होने वाला था ब्रेग्जिट, पर अब तीस जून तक यहाँ पर इसको पहुंचा दिया गया है। तो देखते हैं कैसे आगे बातें इसके अंदर चलती है। नेक्स्ट जो दलाई लामा है, ये बोला जा रहा है वो इंडिया से होने वाले हैं, तो देखते हैं किस हद तक इसको यहाँ पर ये कंप्लीट किया जाएगा, क्योंकि जब यहाँ पर दलाई लामा आए थे ये नाइनटीन फिफ्टी नाइन में हमारी कंट्री में आए थे और तब से यहीं पर ही रह रहे हैं। तो आगे आने वाले टाइम में देखते हैं क्या कंडीशन निकल कर आती है। आर बी आई के गवर्नर ने बोला है कि फाइनेंस कमीशन जो है उसको परमानेंट स्टेटस दे दीजिए, क्योंकि फाइनेंस कमीशन यहाँ पर गठन किया जाता है हमारी कंट्री में किसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए, उसके बाद में फिर से वो एक तरीके से नॉन परमानेंट बॉडी है, तो अगर वो परमानेंट रहेगी तो ज्यादा अच्छे से सोल्यूशन चीजों का निकाल पाएगी। तो ये बातें बोली गई है। नेक्स्ट आप लोगों से ये मैप बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया था, नाम है यहाँ पर डोमिनिकन डोमिनिकन रिपब्लिक। अगर कैपिटल की बात करें तो ये हो गया सेंटोस डोमिनिंगो, ठीक है ना। तो अगर बात करें यहाँ पर ये हो गया डोमिनिशियन, ये हो गया पीसो, इसकी करेंसी। एग्जैक्ट लोकेशन यहाँ पर ये है, ये होगी हमारी कंट्री, यहाँ से लोकेशन देखते हैं, ये हो गया यू एस ए, नीचे मैक्सिको, एग्जैक्ट लोकेशन यहाँ पर है, कैरेबियन कंट्री है और ये हो गया इसका फ्लैग। आइए नजर डालते हैं आज के क्वेश्चंस के ऊपर। सबसे पहले बात की जा रही है यहाँ पर जो अभी रिसेंटली रसिया और यूक्रेन के बीच में जो कंडीशन बनी, तो यहाँ पर एक डिस्प्यूटेड सी है, उसका नाम आप लोगों को बताना है। नेक्स्ट इंडियन एयरफोर्स के द्वारा यहाँ पर जो विंग कमांडर ये हमारी कंट्री के ये पाकिस्तानी कस्टडी में आए थे, तो कौन सा ये इस टाइम पर जो ये प्लेन है वो उड़ा रहे थे, ये आप लोगों को बताना है। Next two group of minister देखने को मिले जो कि यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूट किए गए। पहले का नाम आप लोगों को बताना है, दूसरे का नाम है यहाँ पर prevention of sexual harassment of work place, ये था यहाँ पर जो कि ठंडे बस्ते में चले गए और राजनाथ सिंह जी की अध्यक्षता में थे दोनों।
डिजास्टर रिलीफ मैनेजमेंट की अगर बात करें, यानी कि humanitarian assistance and disaster relief, तो इंडिया मोजाम्बिक को प्रोवाइड करा रही है। तो ये आप लोगों को यहाँ पर बताना है कि कौन सा साइक्लोन यहाँ पर था जिसकी वजह से कंडीशन खराब हुई। गोवा की पॉपुलेशन कितनी है, काफी कम पॉपुलेशन यहाँ पर देखने को मिली, इलेवंथ जो दो हज़ार ग्यारह का सेंसस था। वर्ल्ड स्पायरो डे कब हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, इसी के साथ में फोर्टीन्थ दलाई लामा जो कि हमारी कंट्री में रह रहे हैं, तो ये कब से रह रहे हैं ये आप लोगों को बताना है। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। अगर आप लोगों को पसंद आता तो लेक्चर जरूर लाइक किया कीजिए, फेसबुक व्हाट्सएप टेलीग्राम पर इसको जरूर शेयर कीजिए कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को और कनेक्ट यहाँ पर किया जा सके और और ज्यादा बच्चों को फायदा हो जाए। आप रिवीजन कीजिए और लोगों को पढ़ा भी दिया कीजिए ताकि सबको फायदा हो जाए। तो इसी के साथ में आसपास सफाई रखिए, पानी और पेड़ पौधों को सेव कीजिए, पॉलीथीन और प्लास्टिक वगैरह बिल्कुल भी यूज नहीं करना है और होली को अच्छे से सेलिब्रेट आप लोगों को करना है। ओके, तो मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ है, एंजॉय करो यार, और happy Holi to all of you. इसी तरीके से एंजॉय करते रहना है और खुश रहना है। जय हिंद।